क्या हुआ कल्लू? तू Ice cream लिए बिना क्यों आ गया? तुझे तो मैंने घनश्याम से दस Ice cream लाने के लिए कहा था। मेरे कुछ खास दोस्त रात के खाने पर आ रहे हैं। फिर तू खाली हाथ क्यों लौट आया है रे? मुखिया जी, वो घनश्याम मुझसे बहस करने लगा। जब मैं उसके पास गया तो उसने मुझे Ice cream देने से मना कर दिया। बोल रहा है कि पहले जाकर आपसे पिछले पैसे लेकर आऊँ, तभी और Ice cream देगा। और बोल रहा है कि वो अब और उधार नहीं देगा। उसकी इतनी हिम्मत, वो मुझे Ice cream देने से मना करेगा। उसकी खैर नहीं, जाओ तुम सब कल सुबह ही मिलकर जाओ और उस घनश्याम का Ice cream का ठेला तोड़ दो।
मुखिया जिस घनश्याम की बात कर रहा था वो घनश्याम गांव में Ice cream का ठेला लगाता था। घनश्याम भगवान शिव की बहुत पूजा करता था और रोजाना ठेला लगाने से पहले भगवान शिव के मंदिर जाया करता था। उसके बाद ही काम पर जाता था। अगले दिन जब घनश्याम ठेला लेकर जाने लगा तो रास्ते में वो शिव मंदिर पर रुका और पूजा करने के लिए मंदिर के अंदर चला गया। तभी एक आदमी भागता हुआ उसके पास आया और बोला,
अरे घनश्याम भैया, अरे जल्दी बाहर आओ। अरे देखो तुम्हारे Ice cream के ठेले को मुखिया जी के आदमी तोड़ रहे हैं। क्या मेरा ठेला? हे शिवशंकर, अब मैं क्या करूं?
घनश्याम मंदिर के बाहर जाकर देखता है, मुखिया के आदमी उसका सारा ठेला तोड़ देते हैं। घनश्याम की सारी Ice cream जमीन पर गिर जाती है। पूरा ठेला टूट चुका था। निराश होकर घर लौट आता है।
हे शिवशंकर, ये मेरे साथ क्या हो गया? मेरा बहुत नुकसान हो गया। अब मैं क्या करूंगा? मेरा तो कितना सामान उधार पर उठाया हुआ था। मैं सब कुछ कैसे करूंगा? मुखिया ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया भगवान? मेरा घर परिवार कैसे चलेगा? मैं कैसे उधार के पैसे चुकाऊंगा?
सुनो जी, तुम तो महादेव की इतनी पूजा भक्ति करते हो, फिर उन्होंने तुम्हारी भक्ति का ये फल क्यों दिया? मुखिया को दंड क्यों नहीं दिया? मुखिया जी रोजाना इतनी सारी Ice cream बिना पैसों के ले लेते हैं। आज तक तुमने उन्हें कुछ नहीं बोला, पर आज अपने हक के लिए बोला तो ये सब। तुम तो कहते हो bhagwan shankar अपने भक्तों की मदद के लिए जरूर आते हैं, पर आज तो वो तुम्हारी मदद को आए ही नहीं। अब हम गरीबों की मदद कौन करेगा? वो मुखिया हमारा जीना मुश्किल कर देगा। कौन हमारी सहायता करेगा?
हे महादेव, कमला ठीक कह रही है। उस मुखिया के अत्याचारों से बचने का उपाय अब सिर्फ आप ही बता सकते हो। मेरी मदद करो प्रभु।
घनश्याम भगवान शिव से प्रार्थना करने लगा। अगले दिन कुछ जुड़े हुए रुपयों से घनश्याम ने Ice cream का ठेला लगाया। वो डरा हुआ था, पर मन ही मन वो शिवजी को भी याद कर रहा था। तभी कोई द्वार पर आया।
भैया जी, मैं बड़ी दूर से आया हूं। काम की तलाश में निकला था, पर यहां किसी ने भी कोई काम नहीं दिया। आपके पास कोई काम मिल जाए तो बड़ा उपकार होगा।
मैं तो खुद परेशान हूँ भाई, मैं भला तुम्हें क्या ही काम दूँगा।
सुनो, एक से भले दो, तुम इसे अपने साथ काम पर ले जाओ। देखने में भी लंबा चौड़ा हट्टा कट्टा है। अगर मुखिया के आदमी परेशान करने आए तो हो सकता है उन्हें हटाने में ये तुम्हारी कुछ मदद कर दे।
अरे आप चिंता मत करो, मेरे होते हुए भैया जी को कोई परेशान नहीं कर पाएगा। ठीक है, तुम मेरे साथ चलो। मैं तो वैसे भी बहुत डरा हुआ हूँ। कोशिश करना वो बदमाश मेरी आइसक्रीम के ठेले को कोई नुकसान न पहुंचाए।
घनश्याम जैसे ही बाजार पहुंचता है, मुखिया के आदमी वहां आ जाते हैं।
क्यों बे, कल की हालत भूल गया जो हमने तेरे साथ की थी? तू यहाँ बाजार में अगर ठेला खड़ा करेगा तो मुखिया जी ने कहा है हमें मुफ्त में आइसक्रीम तुझे देनी ही पड़ेगी, वरना हम तुझे यहाँ बाजार में खड़ा तो नहीं होने देंगे। मुखिया जी को बोलो ये कोई तरीका नहीं है, मैं मेहनत की रोटी कमाता हूँ, मैं उन्हें मुफ्त में रोजाना आइसक्रीम क्यों दूं? मुझे भी अपना घर चलाना है, ऐसा कहीं नहीं होता है। अब जाओ, मुझे अपना काम करने दो। पहले ही तुमने कल मेरा बहुत नुकसान कर दिया है, बड़ी मुश्किल से उधार के पैसे लेकर आज ठेला लगाया है। कल्लू भाई, इसकी तो जुबान बहुत लंबी होती जा रही है। मुखिया जी ने पहले ही बोला था कि अगर ये बाजार में आइसक्रीम का ठेला लगाए तो हम इसके ठेले को तोड़ दें। तो फिर देर किस बात की है, चलो आज इसके ठेले का काम तमाम कर ही देते हैं।
घनश्याम का ठेला तोड़ने लगते हैं, तभी वो व्यक्ति उनका हाथ रोक देता है।
अरे रुको बच्चा, कहाँ रहे हो? पहले मुझसे तो निपट लो। अच्छा घनश्याम, तो तूने अपने ठेले पर इस पहलवान को खड़ा कर दिया है ताकि ये तुझे और तेरे ठेले को बचा ले। इसे तो हम अभी बताते हैं। भोला से निपटना इतना आसान नहीं। मेरा नाम भोला है, पर जब मैं अपनी तीसरी आंख खोलता हूं तो मेरे सामने कोई भी पापी और अत्याचारी नहीं टिक पाता।
देखते ही देखते भोला नाम का वो व्यक्ति कल्लू, भीमा और बाकी सब बदमाशों को कुछ ही मिनटों में धूल चटा देता है। सब बदमाश भागते हुए मुखिया के पास जाते हैं।
भोला, तुमने तो मिनटों में इन्हें धूल चटा दी। सचमुच तुम तो बहुत महाबलशाली हो। अब ये लोग तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। जब तक मैं इस ठेले पर खड़ा हूं, ये तुम्हारे आइसक्रीम के ठेले को छू भी नहीं सकते।
बदमाश मुखिया को सारी बात बताते हैं।
मुखिया जी, वो बहुत ताकतवर है, भोला नाम है उसका, उसके आगे हम टिक ही नहीं सकते। अब आप आइसक्रीम मुफ्त में खाना भूल जाओ, अब तो आपको पैसे देकर ही घनश्याम से आइसक्रीम मिलेगी। अरे तुम चिंता मत करो, मैंने अपने दोस्त रामलाल से उसके गुंडों को यहाँ बुलवाया है। बस वो बस थोड़ी देर में आते ही होंगे। तुम सबके बस का कुछ नहीं है भाई, तुम तो जाओ और घर में चूड़ियां पहनकर बैठ जाओ। बड़े आए कहने वाले कि मैं पैसों में आइसक्रीम खा लूं।
मुखिया दूसरे गांव के बड़े बदमाशों को बुलाता है और उनके साथ घनश्याम के ठेले पर पहुंचता है।
चलो लड़कों, सारी की सारी आइसक्रीम उठा लो और घर ले चलो। कोई आइसक्रीम नहीं बिकेगी यहाँ, ये मेरा हुक्म है।
अरे मुखिया, पहले पैसे तो दो, बिना पैसों के एक भी Ice cream नहीं मिलेगी। अरे देख क्या रहे हो, पीट दो इन दोनों को। भोला, मेरी वजह से तुम्हें चोट आई, ये मुझे अच्छा नहीं लगेगा। इन्हें Ice cream ले जाने दो। भोला, ये बहुत सारे गुंडे हैं, तुम अकेले इनका कैसे मुकाबला करोगे? अरे चिंता मत करो, मुझे कुछ नहीं होगा। मैं इनके किए की सजा इन्हें देकर ही मानूँगा।
कुछ ही देर में भोला सारे बदमाशों को ढेर कर देता है। सब भोला से माफ़ी मांग कर भाग जाते हैं। मुखिया भी घबरा जाता है कि आखिर भोला में इतनी शक्ति कैसे है। घनश्याम अब तक समझ चुका था कि हो ना हो, ये उसके शिव शंकर ही हैं।
मैंने आपको पहचान लिया है, आप कोई साधारण इंसान नहीं, आप मेरे शिव शंकर हैं। अपने रूप में आइए प्रभु, आपने इन सबको दंड देकर मेरे ऊपर बहुत कृपा की है।
तभी भगवान शिव अपने रूप में आते हैं। उन्हें देखकर मुखिया उनसे माफ़ी माँगता है।
मुझे माफ़ कर दो महादेव, जिसके साथ भगवान है उसका तो कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता। घनश्याम मुझे माफ़ कर दो प्रभु, मुझ ना समझ को माफ़ कर दो। जब भी कोई मेरे भक्तों को कष्ट देता है, मैं उसे उसके किए का दंड अवश्य देता हूँ। आज तो मैं तुम्हें क्षमा कर रहा हूँ, पर आज के बाद कभी भी तुमने मेरे किसी भी भक्त को कष्ट पहुंचाया तो फिर तुम्हें मेरे क्रोध से कोई नहीं बचा पाएगा। जो ईमानदारी के रास्ते पर चलते हैं वो मुझे अति प्रिय हैं, और जो झूठ छल कपट से जीवन जीते हैं उन्हें मेरे द्वारा दंड अवश्य मिलता है। भोला मेरा सच्चा भक्त है, तुमने उसको दर्द पहुंचाकर मुझे कष्ट दिया है। मैं जानता था प्रभु, आप मेरी मदद को जरूर आएँगे। मुझे आप पर विश्वास था कि आप मुझे कष्ट नहीं होने देंगे, और आपको उस रूप में मैं पहचान नहीं पाया। महादेव, आपकी सदा ही जय हो। जय भोले बाबा।
इसके पश्चात शिव जी अंतर्ध्यान हो जाते हैं।
घनश्याम ये लो, अब तक मैंने तुम्हारी जितनी भी Ice cream ली है और तुम्हारा जो भी नुकसान हुआ है, ये उसके पैसे हैं भाई, ये तुम अपने पास रखो। आज के बाद मेरे कारण तुम्हें कभी कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि तुम भोले बाबा के भक्त हो, सच्चे भक्त। तुम्हारा कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता। आराम से तुम अपनी Ice cream का ठेला लगाओ, मैं चलता हूँ।
उस दिन के बाद घनश्याम को कभी भी कोई कष्ट नहीं हुआ। भोलेनाथ की कृपा से घनश्याम का काम बहुत अच्छा चलने लगा। अब मुखिया भी उसे कुछ नहीं कहता था, बल्कि कभी कभी जब वो Ice cream मंगवाता तो उसके दाम साथ में भेजता। भगवान शिव की कृपा से घनश्याम की सारी परेशानियाँ दूर हो गई।
शिवपुरी गांव में शारदा नाम की एक गरीब बुजुर्ग महिला अपने बेटे रोशन, बहू गंगा और पोते गुड्डू के साथ रहती थी। शारदा देवी प्रतिदिन सुबह तड़के उठकर स्नान करती और फिर भगवान शिव की पूजा करने घर के मंदिर में बैठ जाती। रोशन एक लकड़हारा था। शिव भगवान की कृपा से लकड़ियां बेचकर अब उसकी अच्छी कमाई होने लगी। एक दिन रोशन ने शारदा से कहा,
माँ, आपके आशीर्वाद से मेरा व्यापार बहुत ही अच्छा चल रहा है। मैंने अब एक नया घर ले लिया है। कुछ दिनों बाद हम वहीं रहने चले जाएंगे।
ये तो सचमुच बड़ी ही खुशी की बात है बेटे। अच्छा ये बता, तूने हमारे साथ साथ भगवान के रहने के लिए भी नए घर में मंदिर बनवाया या नहीं? ये बात सुनकर गंगा कहती है, माँ जी आप सारा दिन पूजा पाठ ही करती रहती हैं, वहां भी आप सारा दिन यही करती रहोगी, सुबह सुबह उठकर हमारी नींद खराब करोगी। इसलिए हमने सोचा है कि आप यहीं रहें और अपना पूजा पाठ करती रहें। हम आपको आपका खर्चा पानी भेज दिया करेंगे। नए घर में केवल मैं, ये और हमारा गुड्डू ही साथ जाएगा। रोशन, देख तो बहू क्या बकवास किए जा रही है। क्या सचमुच तेरे घर में मेरे और मेरे प्रभु के लिए कोई जगह नहीं है? आज इन्हीं की कृपा से तुझे ये सब मिल पाया है और अब तू इन्हें ही भूल गया।
माँ, ये सब मेरी मेहनत का नतीजा है और गंगा कह तो रही है कि हम आपको आपका खर्चा भेज दिया करेंगे। आप इतने बड़े घर में जाकर क्या करोगी?
अपने बेटे बहू की बातें सुनकर शारदा देवी रोने लगी, लेकिन उसके बेटे बहू उसको वहीं छोड़कर चले जाते हैं। शारदा देवी भगवान शिव से प्रार्थना करने लगी, हे भगवान, मेरा बेटा ना समझ है, उसको कोई भी दंड नहीं देना। एक दिन उसको अपनी गलती का एहसास जरूर होगा, वो आपकी शरण में आ जाएगा, उसको माफ कर दीजिए। अगले दिन से ही शारदा सुबह नहाकर भगवान शिव के लिए भोग बनाती और फिर उनकी पूजा पाठ में मगन हो जाती। इसके बाद शिव जी का भजन पूजन करके उनको भोग लगाकर प्रसाद ग्रहण करती। कभी कभी वो अपने लिए खाना बनाती तो कभी केवल प्रसाद खाकर ही संतोष कर लेती। ऐसे ही कई रोज गुजर गए। फिर एक दिन शारदा देवी अपने घर के बाहर बैठी थी कि तभी उसके पड़ोस की एक औरत उसके पास आई और शारदा उससे कहने लगी, सुनो बेटी, मेरा कुछ सामान खत्म हो गया है, क्या तुम बाजार से जाकर ले आओगी? वो औरत बाजार से सारा सामान लाकर शारदा देवी को दे देती है। शारदा उसके लिए चाय बनाकर लाती है और फिर उस औरत को धन्यवाद कहती है। चाय पीते हुए वो महिला शारदा देवी से कहती है, माँ जी, आज आपके बेटे ने अपने नए घर की खुशी में सभी गांव वालों को भोजन पर आमंत्रित किया है, क्या उन्होंने आपको नहीं बुलाया? जो मेरे शिव जी का ना हो सका, भला वो मेरा क्या होगा। अब मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। शारदा देवी की बात सुनकर महिला वहां से चली जाती है। ऐसे ही समय बीतता गया। अब शारदा देवी और भी बूढ़ी और कमजोर होती गई। अब उसमें खाना और प्रसाद तक बनाने की हिम्मत नहीं बची थी, इसलिए वो अब सिर्फ शिवजी के लिए ही प्रसाद बनाती और उसी को खाकर संतुष्टि कर लेती थी। एक दिन शारदा देवी भगवान शिव के आगे बैठकर रोने लगी और कहने लगी, प्रभु, अब इस संसार से मेरा मन भर चुका है। अब आप मुझे अपनी शरण में ले लीजिए। ना जाने और कितना कष्ट सहना होगा मुझे आपसे मिलने के लिए। इतना कहकर वो भजन करने लगी। अगले दिन सुबह शारदा ने स्नान किया और फिर प्रसाद बनाने के लिए रसोई में गई तो उसने देखा कि आटा खत्म हो चुका है। उसे ध्यान आया कि कुछ गेहूं पड़े हुए हैं। वो गेहूं लेकर चक्की में पीसने बैठ गई, लेकिन कमजोरी के कारण उनसे चक्की चल ही नहीं रही थी। ये देख शारदा देवी की आंखों से आंसू बहने लगे। वो कहने लगी, प्रभु, आज मेरा शरीर साथ नहीं दे रहा है। मेरा नियम टूट जाएगा और मेरे शिव जी भूखे रहे। ये मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। मुझे शक्ति दे प्रभु, जिससे कि मैं आपको भोग लगा सकूं। इतना कहकर शारदा देवी ने एक बार फिर कोशिश की और फिर दोबारा कोशिश करके वो हार गई और वो रोने लगी। तभी घर में तेज रोशनी हुई और नीले प्रकाश से पूरा घर भर गया। उन्होंने देखा कि स्वयं भगवान शिव चक्की चला रहे हैं। शारदा उनको देखकर हैरान रह गई। तभी भगवान ने कहा,
मैया, क्या देख रही हो? मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है, इसमें और गेहूं डालो।
शारदा देवी को बिल्कुल भी होश नहीं था। वो रोते रोते चक्की में गेहूं डाल रही थी और भगवान शिव गेहूं पीस रहे थे। फिर जब शारदा देवी को सुध आई तो भगवान शिव गेहूं पीस चुके थे। इसके बाद शिवजी भगवान ने कहा,
मैया, आज आपकी तपस्या सफल हुई। मांगो, आपको क्या मांगना है?
मुझे अपने चरणों में स्थान दे दीजिए प्रभु, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। भगवान शिव ने उसे आशीर्वाद दिया तो शारदा देवी पहले जैसी स्वस्थ हो गई। शारदा देवी ने उनके लिए हलवा बनाकर उनको भोग लगाया। भगवान शिव ने भोग खाया और कहा,
मैया, मेरा पेट भर गया आपके भोग से। अभी आपका इस संसार में कुछ समय बाकी है, उसके बाद ही आपको स्वर्गलोक की प्राप्ति होगी। आज से तुम्हें यहाँ कोई कष्ट नहीं होगा।
इतना कहकर वो अंतर्ध्यान हो गए। तभी उसका छोटा सा घर बड़े से महल में बदल गया और घर में धन धान्य के भंडार भर गए और भगवान की कृपा से उसके घर में नौकर चाकर काम करने लगे। शिव के बारे में सुनकर रोशन और गंगा रोते हुए आए और शारदा देवी के चरणों में गिर पड़े। शारदा देवी ने भी उन्हें माफ कर दिया। अब वे सभी साथ साथ रहकर भगवान शिव का गुणगान करने लगे।